Hi everyone, welcome to my channel. हम पीसी का ब्लेंड कैसे होता है ड्रॉप फ्रेम में, वो प्रोसेस के बारे में बता रहे हैं। और उसमें हम कार्डिंग तक कवर कर लिए थे। आज draft frame, simplex, rim frame, auto corner का कवर करेंगे। और वो आप इसको बड़ा ध्यान से देखिए, वो वीडियो जो पहले जो शूटिंग किया हुआ और ये वीडियो एक ही है, ये वो देखने के बाद ये देखने का फिर ताकि समझ में आएगा, ठीक है। और सबसे पहले देखिए ड्रॉप फ्रेम में अपन क्या करेंगे, वही polyester-cotton blend के बारे में बता रहे हैं, ये ड्रॉप फ्रेम ब्लेंड वाला का समझा रहे हैं हम। तो देखिए सबसे पहले इसमें हम बावन अड़तालीस कार्डेड का बीस और चौबीस काउंट बनाएंगे और पैंसठ पैंतीस कोम्ड में तीस काउंट बनाएंगे। तो इसमें मैंने ड्राइंग का आपको कल जैसे समझा रहा था, ये उसमें ड्रॉप फ्रेम में तीन पैसेज अपन करेंगे। तीन पैसेज इसीलिए करना पड़ता है, सबसे पहले तो पॉलिस्टर का और कॉटन का कार्डिंग से अलग से चला के इसका लेबलिंग करना पड़ता है। Auto leveller, auto leveller drawing में ये देखो लेबलिंग करना पड़ता है, पॉलिस्टर अलग से चला है और कॉटन भी अलग चला है। ये auto leveller drawing must, auto leveller drawing रहेगा तो वो रैपिंग बिल्कुल एक्यूरेट रहेगा, मोटा पतला नहीं रहेगा, क्योंकि हम ड्रॉप फ्रेम ब्लेंडिंग करने जा रहे हैं तो अपन कार्डिंग माल में मोटा पतला रहता है, मतलब रैपिंग वेरिएशन रहता है, प्रॉब्लम आता है। इसीलिए ऑटो लेवलर ड्राइंग में ये पॉलिस्टर का आठ स्लाइबर, कटन का आठ स्लाइबर अलग अलग चलाएंगे। और देखिए पॉलिस्टर में मैंने ये क्या कितना 48 और बावन का गेज है, ये आगे का ये पीछे का, और फाइबर वही रहेगा जो कल बात हुई थी, फाइबर 1.2 डेनियर इंटू 38, और कटन भी जो बात हुई थी चार वैरायटी का वही रहेगा। तो पॉलिस्टर में गेज रहेगा 48 52, break draft 1.71, delivery speed 500 M P M, और रैपिंग देखिए पॉइंट वन वन नाइन, ठीक है। उस्टर आएगा ढाई से तीन तक आएगा और ट्रम्पेट का साढ़े चार। ये अपन पूरा ये दे दिया आपको, मतलब पॉलिस्टर लेबलिंग जो करेंगे गेज इसीलिए ये रखना पड़ता है क्योंकि अड़तीस एम एम का फाइबर है पूरा पूरा, तो गेज इसीलिए फोर्टी एट फिफ्टी टू रखे अपन। उसके बाद देखो कटन का, कटन का वही आठ स्लाइबर रहेगा, कार्डिंग का डिब्बा आठ डिब्बा लगाना, और गेज रहेगा बयालीस चौवालीस। और कटन का भी गेज थोड़ा अपन इसीलिए वाइट साइड रखते हैं क्योंकि कार्डिंग का मटेरियल जो होता है जो वो फाइबर एक्सिस में बिल्कुल रैंडमली रहता है, आड़ा तिरछा रहता है, इसीलिए थोड़ा वाइड गेज रखते हैं अपन। बयालीस चौवालीस है और break draft one point five one. ये आप पूछ सकते हो कि Break draft इतना कम क्यों है, क्योंकि अपन इसमें ओपन कटन पचहत्तर परसेंट डाला। अगर ओपन कटन नहीं होता, पूरा गठान का mixing से चलाते ना, तो ये 1.51 की जगह अपन 1.71 भी रख सकते हैं, लेकिन इसमें 1.51 ही रखना, 1.71 नहीं रखना, ठीक है। उसके बाद देखिए स्पीड अपना कटन लेबलिंग में अपन साढ़े चार सौ का रखे, फोर फिफ्टी एम पी एम, और रैपिंग रखे पॉइंट वन थ्री सिक्स, और उस्टर आएगा इसका तीन से साढ़े तीन तक लेबलिंग वाला ड्रॉफिंग में। और उसके बाद ट्रम्पेट वही साढ़े चार रखने का कोई दिक्कत नहीं है, कटन में थोड़ा वाइड साइड रहेगा, ठीक रहेगा। उसके बाद देखो ये एक प्रोसेस हो गया, एक प्रोसेस पूरा हो गया है। उसके बाद ये हो गया दूसरा प्रोसेस। ये दूसरा प्रोसेस जो होता है इसको ब्लेंडिंग बोलते हैं या ब्रेकर भी बोल सकते हो। ब्लेंडिंग इसीलिए बोलते हैं, इसमें क्या अपन डिसाइड करेंगे पैंसठ पैंतीस है या बावन अड़तालीस है, उसका मैं बता दूंगा। बावन अड़तालीस का कैसे ब्लेंड बनेगा, पैंसठ पैंतीस का कैसे बनेगा, और कोम्बर व स्लाइबर डाल के कैसे बनानी है, और कार्डर में कैसे बनानी है, चार वेराइटी का बता दूंगा आपको। और ब्लेंडिंग में देखो छियालीस पचास का गेज रखे, one point five one break draft, तीन सौ पचास M P M, point one one five wrapping, ढाई से तीन हो गया उस्टर और साढ़े चार का ट्रम्पेट। ये ब्लेंडिंग होता है, आप इसी से मालूम पड़ेगा पैंसठ पैंतीस का चला रहे हो या अड़तालीस बावन का चला रहे हो, उसी हिसाब से हम ब्लेंडिंग बताएंगे अभी। और उसके बाद देखो ऑटो लेवलर ड्राइंग रहेगा फिनिशर, ये भी ऑटो लेवलर रहेगा और ये भी दोनों रहेगा ऑटो लेवलर ड्राइंग, और ये प्लेन ड्राइंग रहेगा, मतलब जैसे ब्रेकर चलता है। उसके बाद फिनिशर में क्या रहेगा देखो आठ एंड का रहेगा फिनिशर का, एट स्लाइबर, गेज उतना ही रहेगा छियालीस पचास का। और Break draft देखो वन पॉइंट टू एट रखा। अगर इन केस ऑफ पॉलिस्टर कम होता है वो कोम्ड का है, और उस केस में आप और थोड़ा कम कर सकते हो, लेकिन वन पॉइंट टू एट अपने हिसाब से अभी सही है। और उसमें देखो फिनिशर में भी दो वैरायटी हो गया, कार्डेड और कोम्ड। कार्डेड में पाँच सौ एम पी एम चलाना, कोम्ड में तीन सौ पचास चलाना या तीन सौ चलाना। और वो एक सौ दस का रपिंग रखा कार्डेड में, एक सौ पंद्रह रखा मैंने कोम्ड में। इसमें दो से ढाई उस्टर आएगा कार्डेड में फिनिशर में, और इसमें कोम्ड में वन पॉइंट सेवन से दो तक आएगा। और ये ट्रम्पेट फोर पॉइंट टू है, ये थ्री पॉइंट एट है।
और मैं ये चीज़ आपको इसीलिए बता रहा हूँ, देखो ये आपकी लेबलिंग वाला चैप्टर ऑटो ड्राइंग, फिनिशर वाला भी ऑटो ड्राइंग, ब्लेंडिंग का है नॉर्मल draft वो ब्लेंडिंग का कैसे बनाते हैं आपको बताने जा रहा हूँ। आप इसको बड़ा ध्यान से देखिएगा, नहीं तो आपको फिर समझ में नहीं आएगा। और वो फिनिशर में मैंने कोम्ड वाला में रैपिंग वन वन फाइव इसीलिए रखा क्योंकि अपन को इसमें तीस काउंट बनानी है और बाकी वन वन जीरो रखा मैंने, बीस और चौबीस बनानी है। और जैसे ही कोर्स काउंट और कोर्स करना, जैसे आपको सोलह काउंट बनानी है या चौदह काउंट बनानी है, इसको एक सौ दस को पॉइंट वन जीरो जीरो भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन रैपिंग तो आपको आगे का कौन सा काउंट बढ़ाना उसी हिसाब से आप सेट कर सकते हो। लेकिन इसका जो कार्डिंग लेबलिंग, पॉलिस्टर लेबलिंग, उसका रैपिंग में कोई छेड़खानी नहीं किया जाए, वो दिक्कत हो जाता है। और ब्लेंडिंग का देखो, जैसे अपना पैंसठ पैंतीस कार्डेड, तो ये हो गया कितना, पाँच can carded labelled material material और तीन कैन नहीं, तीन कैन हो गया कार्डेड लेबल मटेरियल और पाँच कैन हो गया पॉलिस्टर लेबल्ड मटेरियल। ये पैंसठ पैंतीस कार्डेड हो गया, ठीक है। ऐसे ही पैंसठ पैंतीस कोम्ड हो गया, ये हो गया पाँच can polyester label वाला मटेरियल, तीन can comber can. लेकिन ध्यान रखिए, जब कुंबर का can अपन ऐड करके अपन ब्लेंडिंग बनाएंगे ना, कुंबर का कैन एक कुंबर का सारे डिब्बा नहीं ठोक देना। जैसे आपके चार पांच कुंबर है वो नंबर से लगाना, जैसे तीन डिब्बा लगा रहे तो एक दो तीन नंबर कुंबर का लगाए, या पाँच चार तीन नंबर लगाए, ऐसे तीन अलग अलग डिब्बा लगाए। वो चार डिब्बा का बना रहे तो चार डिब्बा भी अलग अलग लगाना ताकि वो रैपिंग वेरिएशन ना आए। पाँच कैन हो गया पॉलिस्टर लेबल मटेरियल, तीन कैन हो गया कोमर कैन, ठीक है। और वो देखो बावन अड़तालीस कार्डेड, ठीक है। इसमें क्या हो गया, चार कैन हो गया पॉलिस्टर लेबल्ड और चार कैन हो गया कार्डेड लेबल्ड।
और ये जो कुंबर का कैन बता रहा हूँ ना, ये जो चीज़ बता रहा हूँ, इसका भी रैपिंग पॉइंट वन थ्री सिक्स में सेट करने का, कर्टन का रैपिंग जैसे सेट होता है, नहीं तो फिर गड़बड़ा जाएगा। ये हो गया बावन अड़तालीस कार्डेड, फिर आ गया बावन अड़तालीस कोम्ड। इसमें क्या करना, चार कैन लेना पॉलिस्टर लेबल्ड लेबल्ड मटेरियल, और चार कैन लेना कोम्बर मटेरियल। ये ब्लेंड का, तो ये इसमें पैंसठ पैंतीस बावन अड़तालीस दो ब्लेंड का मैंने बताया, चार वैरायटी का हो गया। वो ब्लेंड के बारे में बता दूँ, कभी कभी पार्टी माँगता है बीस अस्सी का दे दो, या पंचासी पंद्रह दे दो, या सत्तर तीस दे दो, ऐसे अगर अलग अलग टाइप का मांगेगा ना, तब उसमें आप देखना अगर ड्रफरम ब्लेंडिंग में बैठता है ठीक है, नहीं बैठेगा फिर ब्लोर ब्लेंडिंग करके देना पड़ेगा। अगर उस हिसाब से ब्लेंड वेरिएशन नहीं आया, कुछ बैठ जाता है, जैसे कोई छः डिब्बा दो डिब्बा का लग गया, उसमें अगर बैठ जाता है ठीक है, नहीं बैठेगा फिर इसको ब्लोर ब्लेंडिंग करना पड़ेगा। नेक्स्ट अपना ड्रफेम का बारे में समझा दिया था अभी, polyester-cotton blend का, ड्रफेम ब्लेंड का। अब ये बताने जा रहे हैं अपन यूनिलैप कोम्बर का। और यूनिलैप कोम्बर के लिए आपको पहले से बता दूं, एक मैंने इंटरव्यू सीरीज का एक वीडियो बनाया, सीरीज या वीडियो है, उसमें मैंने यूनिलैप कोम्बर का डिटेल कैलकुलेशन, लायल कैसे एडजस्टमेंट करना है, मतलब क्वालिटी कैसे सेट करना है, सारी चीज़ मैंने लिख रखा, इसको आप रेफ़र करिएगा। फिर भी मैंने आपको थोड़ा सा हिंट दे देता हूँ। इसमें देखो यूनिलैप कोम्बर जो है, यूनिलैप पे अपन बीस कैन का एंड लगाए और ग्राम पर मीटर सत्तर ग्राम से लिया है, और सत्तर की जगह आप पचहत्तर तक भी ले सकते हो। अगर आपके पास मार्जिन है तो कम से कम ग्राम पर मीटर चलाइए ताकि आपके नेप्स लेवल कम रहे, अच्छा रहे। और वो निप्स पर मिनट देखो मैंने साढ़े चार सौ पकड़ा हुआ, और अगर आप मॉडल लेटेस्ट कंबल लाए हो तो वो भी ज़्यादा जा सकता है, पाँच सौ साढ़े पाँच सौ तक भी जा सकता है। और फीड पर निप देखो four point seven M M पर निप लिया, फीड पर निप, फीड पर निप चार प्रकार का कर सकते हो, फोर पॉइंट थ्री है, फोर पॉइंट सेवन है, फाइव पॉइंट टू है, फाइव पॉइंट नाइन है। तो जितना भारी रखोगे ना फीड पर निप उतना क्वालिटी ख़राब आएगा, तो जितना कम रखोगे उतना अच्छा रहेगा। तो मैंने इसीलिए फोर पॉइंट सेवन लिया। फोर पॉइंट थ्री तब लिया जाएगा जब बिल्कुल सुपर कॉम का मटेरियल बनाएंगे, जो बाईस परसेंट तेईस परसेंट नाइल रहता है ना, उस केस में अपन फोर पॉइंट थ्री लेंगे।
ठीक है। उसके बाद देखिए यूनिलैप का डिलीवरी स्पीड 80 से 100 मैंने पकड़ा हुआ। यूनिलैप का जो डिलीवरी स्पीड है 80 से 100 लिया हुआ। कहीं कहीं देखो अपन एक यूनिलैप पे पाँच कुंबर चलाते हैं या छः कुंबर चलाते हैं, तो समझ लो किसी जगह एक यूनिलैप रखा, चार कुंबर रखा, तो आपको सौ का भी चलाना ज़रूरत नहीं पड़ेगा, अस्सी का एम पी एम में बहुत हो जाएगा। ठीक है, तो आप देखना पड़ेगा कितना कुंबर है, कितना यूनिलैप है, उसी हिसाब से आप क्या मिनिमम स्पीड रख सकते हो। उसके बाद कुंबर का रैपिंग मैंने वन थ्री सिक्स, ये सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है। कुंबर का रैपिंग वन थ्री सिक्स रहेगा, इसको बिल्कुल छेड़खानी नहीं करना, ना हल्का करना ना भारी करना, फ्रिक्वेंटली रैपिंग चेक करते रहना। रैपिंग अगर गड़बड़ा जाएगा फिर ब्लेंड का प्रॉब्लम आ जाएगा। उसके बाद कुंबर स्लाइबर उस्टर, कुंबर स्लाइबर का उस्टर मैंने तीन से साढ़े तीन तक रखा, उसमें उसी रेंज में आना चाहिए। और नॉयल अपन अठारह परसेंट रखे, अठारह परसेंट सोलह परसेंट जैसे पार्टी का रिक्वायरमेंट है, कितना पैसा दे रहा है धागे का वैल्यू, उसी हिसाब से आप अठारह भी रख सकते हो, सोलह भी रख सकते हो, किसी का माल के हिसाब से। तो ये आप कुंबर और यूनिलैप का हो गया। नेक्स्ट देखो simplex का बारे में हम बताने जा रहे हैं। simplex में क्या होता है, देखो मैं आपको जैसे कि बताया था, अपन बावन अड़तालीस ब्लेंड में अपन बीस और चौबीस काउंट चलाएंगे और पैंसठ काउंट में अपन पैंसठ में तीस काउंट चलाएंगे। ठीक है, ये कोम्ड में आ गया, ये कार्डेड में आ गया। तो फ्लायर स्पीड देखिए मैंने सात सौ पचास आर पी एम रखा कार्डेड में, कोम्ड में आठ सौ पचास आर पी एम रखा, क्योंकि कोम्ड में कोम्बर मटेरियल है और वो अपना पॉलिस्टर भी सिक्सटी फाइव परसेंट है, इसमें स्पीड अच्छा लेता है, क्वालिटी का प्रॉब्लम नहीं आएगा। और रैपिंग देखो पॉइंट नाइन फाइव लिया कार्डेड में और कोम्ड में वन पॉइंट वन जीरो लिया, क्योंकि काउंट के हिसाब से जो अपना सेटिंग बराबर बैठेगा उसी हिसाब से अपन ले। ये कोर्स काउंट है इसलिए कोर्स रखा। और टीएम देखो पॉइंट नाइन टू लिया हुआ, इसमें पॉइंट एट टू लिया हुआ, इसमें क्या पॉलिस्टर ज़्यादा है, कोम्बर स्लाइबर है, ये कार्डेड स्लाइबर, इसीलिए थोड़ा फ़र्क रखा है पॉइंट। और टीपीआई देखो पॉइंट नाइन जीरो है और इसमें पॉइंट एट सिक्स है। ठीक है, average production per spindle hundred percent eight hour six point three K G, ये सिक्स पॉइंट फोर सेवन। यहाँ पे एक चीज़ मैं बोलना चाहता हूँ, जैसे एवरेज प्रोडक्शन पर स्पिंडल अपन निकालते आठ घंटे का, वही जो मेरा जो बेसिक फार्मूला वाला जो वीडियो मैंने अपलोड किया था उसमें आप देखिएगा सेवन पॉइंट टू का एक कांस्टेंट दिया हुआ, सेवन पॉइंट टू में फ्लायर स्पीड गुणा करने का डिवाइड बाई टीपीआई, फिर काउंट मतलब रैपिंग भाग करने का, तो ग्राम्स पर ग्राम्स पर एट आवर आ जाएगा पर स्पिंडल। तो उसमें ज़रूर फॉलो करने का। तो फिर उसके बाद 85 परसेंट में अपन इसमें पॉइंट एट फाइव गुणा कर दिए, five point three six K G आ गया, इसमें फाइव पॉइंट फाइव के जी आ गया। फिर अपन समझ लो 120 स्पिंडल का simplex है तो जो नंबर ऑफ स्पिंडल है गुणा कर देंगे केजी पर स्पिंडल वाला इंटू तीन गुणा कर देंगे। जो एक शिफ्ट का अपन प्रोडक्शन ये लिए है पर spindle five point three six into one twenty हो गया स्पिंडल इंटू थ्री हो गया नंबर ऑफ शिफ्ट, मतलब चौबीस घंटे का आ गया उन्नीस सौ उनतीस किलो। ऐसे ही इसमें भी गुणा कर देंगे फाइव पॉइंट फाइव में one twenty into three nineteen eighty K G आ जाएगा। ये चौबीस घंटे का पर simplex का प्रोडक्शन आ गया। और हाफली स्ट्रेंथ देखो, हाफली स्ट्रेंथ मैंने पैंतालीस से पचास तक रखा बावन अड़तालीस में, और वो पैंसठ पैंतीस में रखा पचास से पचपन। बावन अड़तालीस में क्या कटन का परसेंटेज ज़्यादा है इसीलिए हाफली कम आएगा, और वो इसमें कटन का परसेंटेज कम है और उल्टा कोम्बर का कटन डाला हुआ है, इसीलिए थोड़ा हाफली इसमें ज़्यादा रहेगा, चलेगा। उसके बाद देखिए उस्टर तीन पॉइंट पाँच से साढ़े चार रखा मैंने कार्डेड में, और कोन में तीन से थ्री पॉइंट फाइव तक रखा हुआ। और simplex का बटम रोल गेज है छियालीस पैंसठ का है कार्डेड में, और अड़तालीस सत्तर है कोम्ड में। तो इस गेज में चले और इस T P I T M रखे तो मेरा हिसाब से पीसी में आपको कोई भी क्वालिटी का प्रॉब्लम नहीं आएगा और simplex का बराबर रिजल्ट आएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए अपन simplex का जो बता रहे थे उसमें अपन को कैसे gear वगैरह निकालना है। जैसे अपन रैपिंग चाहिए पॉइंट नाइन फाइव चाहिए और finisher wrapping point one one zero है, तो इसमें एट पॉइंट सिक्स थ्री बावन अड़तालीस कार्डेड में draft आया और इसमें वन पॉइंट वन जीरो चाहिए अपन को तीस काउंट के लिए, और पॉइंट वन वन फाइव अपना फिनिशर का wrapping nine point five six draft आया। तो मैकेनिकल draft अपन दो परसेंट एक्स्ट्रा लेते हैं, मैं एट पॉइंट सिक्स थ्री की जगह एक्चुअल draft आ जाएगा एट पॉइंट एट, इसमें आ जाएगा नाइन पॉइंट सेवन फाइव आ जाएगा। तो उसी हिसाब से देखो BDCP आजुम सिक्सटी सेवन किया और इसमें भी सिक्सटी सेवन लिया। अपन एल एफ बयालीस का simplex के बारे में बता रहे हैं। अगर आप कोम्ड के केस में इसको थोड़ा और बड़ा भी कर सकते हो, सिक्सटी एट सिक्सटी नाइन तक भी जा सकते हो, लेकिन वर्किंग ख़राब नहीं करना। तो सिक्सटी सेवन के हिसाब से अपन लिया हुआ। और ये देखिए अपन draft कॉम्बिनेशन gear जो होता है ना, एक सौ तीस बीस है, एक सौ तीस बीस लिया हुआ। एक draft कॉम्बिनेशन आता है एक सौ पच्चीस बाई पच्चीस आता है, इसमें क्या कांस्टेंट चेंज हो जाएगा, इसमें तेईस हज़ार zero five two divide by C P into B D C P आ जाएगा draft का कंसिडर करें, ठीक है। ये अपन ये वाला कंसिडर नहीं किया इसीलिए अपन इसको कैलकुलेशन में नहीं लेंगे, लेकिन ये भी हो सकता है। उसके बाद में देखिए Draft constant हो गया two nine nine six eight divide by sixty seven into eight point eight और इसमें हो गया two nine nine six eight divide by sixty seven और divide by nine point seven five. ये nine point seven five actually draft अपना nine point seven five पे अपन डिवाइड कर देंगे तो इसमें सीपी आ जाएगा। इसमें सीपी कितना आ जाएगा देखो two nine nine six eight divide by sixty seven divide by nine point seven five, ये आ जाएगा आपकी फोर्टी फाइव पॉइंट एट आ गया, तो मतलब छियालीस टीथ का सीपी आ जाएगा। ऐसे ही Break draft अपन लिया हुआ वन पॉइंट वन टू लिया हुआ, इसमें भी वन पॉइंट वन टू लिया हुआ, स्पेसर साढ़े छः है, कोम्ड के केस में थोड़ा स्पेसर कम कर दो भी चलेगा, साढ़े पाँच छः तक भी चल जाएगा। तो ये simplex का बात मैंने बता दिया। और वो इसमें एक चीज़ और बताना चाहता हूँ, ये जो अपना पीसी वाला जो अपन टॉपिक समझा रहे हैं, ये इतना simplex तक बता दिया। अगली वीडियो में आएगा रिम फ्रेम, ऑटो कॉर्नर और पीसी का जो रिकवरी का जो फार्मूला है ना, ब्लेंड वाइज रिकवरी अलग अलग आता है, उसका भी टिप्स दूंगा मैं, क्योंकि पीसी में रिकवरी निकालना बहुत कठिन होता है, सब लोग नहीं निकाल पाते। मैं इसको भी कैसे निकालना है इसका डिटेल जानकारी दूंगा। इतना मैं वीडियो समाप्त करता हूँ। Thank you.